आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
क्वेश्चन यहाँ पर है कि rate of photosynthesis, photosynthesis process जो होती है उसका रेट इनमें से किस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो photosynthesis क्या होती है? वो प्रोसेस जिसकी हेल्प से ग्रीन प्लांट्स अपना खाना खुद बना सकते हैं सनलाइट की प्रेजेंस में, ठीक है। तो अब क्या होता है कि सबसे पहली बात मैं शुरू करूँगी यहाँ पे option one, quality of light से। क्वालिटी ऑफ लाइट यानी कि क्या उसकी पिगमेंट है, कौन सी लाइट है, क्या वेवलेंथ है, वो सारी चीज़ें। तो अब हम बात शुरू करते हैं। अगर हमारी जो लाइट है वो ब्लू है, ठीक है, तो जो रेट ऑफ photosynthesis है, इस रेट ऑफ photosynthesis को मैं आर ओ पी लिख लेती हूँ यहाँ से, ठीक है। रेट ऑफ photosynthesis हमारा मैक्सिमम होगा जब हमारी जो लाइट होगी वो कैसी होगी, ब्लू, यानी कि इसकी वेवलेंथ कितनी होती है, 420 टू 480 नैनोमीटर, ठीक है। इस वेवलेंथ की लाइट हो या फिर इसके अलावा हमारी दूसरी लाइट है रेड, और रेड की वेवलेंथ कितनी होगी यहाँ पे, 640 टू 670 नैनोमीटर। ये जो हमारी दो लाइट हैं रेड एंड ब्लू, इसमें हमारा रेट ऑफ photosynthesis मैक्सिमम होगा, ठीक है। यहाँ पे हमने इतनी बात कर ली। अब ये जो रेड और ब्लू रीजन है लाइट के, यहाँ पे photosynthesis का रेट मैक्सिमम होता है, ठीक है, जो कि क्लोरोफिल अब्सॉर्ब करता है। लाइट की ये जो दो रीजन है रेड एंड ब्लू, यहाँ पे क्लोरोफिल की अब्सॉर्बेंस ज़्यादा होगी मतलब, ठीक है। और मिनिमम कहाँ पे होगा? मिनिमम की बात जब मैं करती हूँ तो मिनिमम मेरा यहाँ पे होगा रेट ऑफ photosynthesis जब रेड या फिर ब्लू के अलावा जो अदर पार्ट है, रीजन है लाइट के, वहाँ पे, ठीक है। मतलब कि जो कि फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जो हमारा क्लोरोफिल है वो अब्सॉर्ब नहीं कर पाएगा, ठीक है, वो अब्सॉर्ब करेगा रेड एंड ब्लू को सिर्फ। तो यानी कि लाइट की क्वालिटी पर डिपेंड करता है। देन क्वांटिटी ऑफ लाइट, अब क्वांटिटी ऑफ लाइट से यहाँ पे क्या मतलब है, चलिए देखते हैं।
अब क्या होता है, इंटेंसिटी की बात हो गई है कि कितनी ज़्यादा लाइट है, तो अब हम आते हैं लाइट इंटेंसिटी की बातों पर। अब लाइट इंटेंसिटी को अगर हम बढ़ाते हैं, ठीक है, लाइट इंटेंसिटी को हमने कर दिया इंक्रीज, तो अब क्या होगा, इससे हमारा जो अब्जॉर्प्शन था, फोटोसिंथेटिक अब्जॉर्प्शन जो था, वो भी इंक्रीज हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड का। कार्बन डाइऑक्साइड का अब्जॉर्प्शन भी इसके इंक्रीज होने की वजह से इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अब ये इंक्रीज हो गया, अब इसकी वजह से क्या होगा, ऑक्सीजन गैस जो है उसका रिलीज होगा। ऑक्सीजन का रिलीज होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का अब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है। ये प्रोसेस हमारी इंक्रीज हो जाएगी, जिसकी वजह से क्या होगा, बैलेंस होंगे गैसियस एक्सचेंज सेल्यूलर रेस्पिरेशन की वजह से, ठीक है। जिसकी वजह से क्या होगा, प्लांट के पास एक ऐसा पॉइंट आएगा जिसको मैं कहती हूँ लाइट कंपनसेटिंग या कंपनसेशन पॉइंट, ठीक है। इस पॉइंट के बियॉन्ड अगर हम इंक्रीज करते हैं लाइट इंटेंसिटी को, तो फोटोसिंथेटिक रिलीज जो है ऑक्सीजन का वो भी बढ़ जाएगा। तो यानी कि इसकी वजह से रेट ऑफ photosynthesis हमारा इंक्रीज हो रहा है। क्यों? photosynthesis के अंदर क्या हो रहा है, carbon dioxide absorb, oxygen release, ठीक है। अब इंटेंसिटी बढ़ने की वजह से क्या हो रहा है, ये प्रोसेस भी इंक्रीज हो रहा है। तो एक पॉइंट ऐसा है जिसके बियॉन्ड अगर मैंने इंटेंसिटी बढ़ा दी तो ये जो रेट ऑफ हमारा photosynthesis है, या मैं कहूँ ऑक्सीजन का जो रिलीज है, वो इतना ज़्यादा हो जाएगा कि इसको बैलेंस करने के लिए प्लांट को और प्रोसेसेस, रेस्पिरेशन जैसी प्रोसेसेस, सेल्यूलर रेस्पिरेशन जैसी प्रोसेसेस भी बढ़ानी पड़ेंगी। तो यानी कि इन दोनों पर ही रेट ऑफ photosynthesis डिपेंड कर रहा है। तो यानी कि हमारा आंसर हो जाएगा option third, quantity and quality of light.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।